नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम। भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय मित्रों, साथियों, हमारा जो जीवन है ना, इस जीवन में जीवन के स्रोत के साथ हम नहीं पहुंच पाए, उस परमानंद तक नहीं पहुंच पाए, वो असली सुख, वो शांति जो हमारे होने का कारण है, उसे हमने नहीं चखा, तब तक अपने जीवन को पूर्ण समझने की भूल नहीं करनी चाहिए। जीवन पूर्ण तभी होगा जब हम असली सुख, असली शांति हमारे होने के कारण के साथ कनेक्ट हो जाए। नमो नारायण। मेरा छोटा सा निवेदन, मेरे आराध्य शनिदेव 29 अप्रैल रात में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश कर रहे हैं। 30 साल के बाद अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में प्रवेश, और जिस तरह की ग्रह योगा योग है, इतने सुंदर महासंयोग में 30 अप्रैल 2022 शनि अमावस्या महोत्सव श्री शनिधाम शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी में आपका स्वागत। करिए शनि भगवान के दर्शन, पूजन, तेलाभिषेक, संपूर्ण कष्टों से छुटकारा। दिल्ली और एनसीआर के सभी शनि भक्तों से मेरा निवेदन, शनि तीर्थ क्षेत्र असोला फतेहपुर बेरी अद्भुत तपोभूमि है मेरी। खाली दर्शन करने से शनिदेव की कृपा का प्रसाद प्राप्त होगा और जीवन खुशियों से भर जाएगा। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 11 मार्च 2022 के राशिफल और पंचांग। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। फाल्गुन शुक्ल पक्ष की नौमी, विक्रम संवत 2078, फाल्गुन मास की 28 प्रविष्टि, सक्षम 1943 फाल्गुन 20, तदनुसार शुक्रवार 11 मार्च 2022, सूर्यकालीन तिथि नौमी, तिथि का समाप्ति काल 12 मार्च सुबह आठ बजकर सात मिनट पर। सूर्यकालीन योग आयुष्मान योग, योग का समाप्ति काल 12 मार्च सुबह तीन बजकर ग्यारह मिनट पर। सूर्यकालीन करण बालव करण है, करण का समाप्ति काल शाम छह बजकर बावन मिनट पर, अगला करण कौलव होगा। सूर्यकालीन नक्षत्र मृगशिरा नक्षत्र है, नक्षत्र स्वामी मंगल है, नक्षत्र का समाप्ति काल है दोपहर दो बजकर छत्तीस मिनट, अगला नक्षत्र आद्रा होगा और आद्रा नक्षत्र का जो स्वामी है वो है राहु। चंद्रमा आज मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण करें। चंद्रमा मिथुन राशि में है। आज के जो ग्रह योगा योग है, प्रातःकालीन लगन कुंभ लगन, लगन में सूर्य बुध और बृहस्पति, चंद्रमा मिथुन राशि, मंगल शुक्र शनि मकर राशि, राहु वृषभ राशि और केतु वृश्चिक राशि। यह है ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर मैंने आज का राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर पचपन मिनट, अवधि सैंतालीस मिनट, और ये सैंतालीस मिनट आज के दिन कोई भी शुभ कार्य करने के लिए सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक आपको लाभ लेना है उसे अभिजीत मुहूर्त में करिए। और ये अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को बहुत प्रिय है। आज का लाभ का चौगड़िया है सुबह आठ बजकर पांच मिनट से लेकर नौ बजकर तैंतीस मिनट। अमृत का चौगड़िया है सुबह नौ बजकर तैंतीस मिनट से लेकर ग्यारह बजकर दो मिनट। शुभ का चौगड़िया है दोपहर बारह बजकर इकतीस मिनट से लेकर दोपहर दो बजे तक। राहु काल आज का प्रातः साढ़े दस बजे लेकर बारह बजे तक। और राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया है। सलाह मेरी मर्जी आप। आज पश्चिम दिशा की यात्रा कारोबार के दृष्टिकोण से ठीक मानी गई है। और आज के दिन यात्रा पे जाने से पूर्व दही का सेवन करके यात्रा पे निकलेंगे तो कष्ट कम आएगा। मित्रों साथियों, समय, काल, साधन और में बहुत परिस्थितियों में परिवर्तन आ गया। आप किसी भी दिशा में यात्रा करें, घर से बाहर निकलने से पहले सात कदम पश्चिम दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे निकलिएगा। अवश्य यात्रा में कष्ट कम आएंगे। नमन है। है आज आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनि भगवान के चरणों में मेरी प्रार्थना। 11 मार्च आपका जन्मदिन, एक और एक को जोड़ेंगे तो दो होगा, यानी जिनका जन्म 11 मार्च को होता है उनका जो मूलांक है वो दो होता है। उनके जीवन में अंक दो का कहीं ना कहीं विशेष महत्व होता है। मूलांक दो का स्वामी ग्रह चंद्रमा है और मूलांक दो पर चंद्रमा का प्रभाव होने के कारण आपका हृदय बड़ा कोमल, मृदुभाषी और कल्पनाशील व्यक्ति आप है। आप शारीरिक श्रम की अपेक्षा दिमाग से काम ज्यादा करना पसंद करते हैं। आप में नई नित्य नई कल्पनाएं का और विचार उठते हैं। आप दयालु हैं, भावुक प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। आप दूसरों की मन की बात बड़ी आसानी से समझ जाते हैं और दूसरों की भावना का आदर भी करते हैं। मित्रों के साथ घुल मिल जाना आपका ही स्वभाव है। आपका व्यक्तित्व बहुत आकर्षक है, लोग आपसे प्रभावित होते हैं। आप अनजान लोगों को भी अपना मित्र बना लेते हैं। आप एक अच्छे लेखक भी और कलाकार भी है। ये आपके बारे में कुछ जानकारी थी। आप चाहते हैं कि आने वाला पूरा साल आपके लिए खुशियों से बीते तो gurumantra with daati maharaj के यूट्यूब के चैनल पर आपको आज के उपाय में क्या उपाय साल भर करना चाहिए वो आपको मिल जाएगा। नमन नारायण। अब मैं ज्योतिषी सूत्रों की बात करूंगा और ये जो सूत्र है वो केतु पर है। ग्रहों के अलग-अलग संबंधों में केतु क्या फल देता है इसकी भी चर्चा करूं। केतु की वास्तविक जो स्थिति है ब्रह्मांड में क्या है इस पर भी विचार करेंगे। आखिर केतु है क्या है, वैज्ञानिक दृष्टि में केतु क्या है, पौराणिक कथा में केतु क्या है, इन सारे चीजों पर मुझे आपसे चर्चा करनी है। विज्ञान के हम सभी जानकार हैं, आप और हम सभी जानते हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करती है। पृथ्वी जिस रास्ते पर सूर्य का चक्कर लगा रही होती उसे परिक्रमण पथ कहते हैं और चंद्रमा पृथ्वी के चक्कर लगाता है और जब चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमण लगाता है उस पथ को चंद्रमा का परिक्रमण पथ कहते हैं। ये दोनों रास्ते आपस में जिन बिंदुओं पर कटते हैं उस कटान बिंदु को कहते हैं, एक उत्तरी कटान है और एक दक्षिणी कटान है। उत्तरी कटान को राहु कहा गया और दक्षिणी कटान को केतु कहा गया है।
उन दो बिंदुओं का नाम रखा गया है राहु और केतु। इनका कोई भौतिक अस्तित्व नहीं, केवल ये छायाग्रह हैं। यह है इनकी वैज्ञानिक परिभाषा। वास्तव में पौराणिक बात करूं, राहु स्वर भानु नामक राक्षस था और ये सिंहिका का पुत्र है। सिंहिका ऋषि कश्यप की पत्नी थी। ऋतुकाल से निवृत्त हो सिंहिका संतान की इच्छा से ऋषि कश्यप के पास आई और वो समय उनकी आराधना का था। सिंहिका ने संतान प्राप्ति के लिए ऋषि कश्यप पर बहुत दबाव और प्रेशर डाला। ऋषि कश्यप ने बात तो मान ली, लेकिन साधना में पूजा में विधान पड़ने से वो बहुत क्रोधित हुए और कहा कि तेरी संतान का सर धड़ से अलग हो जाए। ये ईश्वर भानु जब ऐसी घटना घट गई तब ब्रह्मा जी के आशीर्वाद से इसके सर के ऊपर सांप का सिर लगाया गया। यह स्वर भानु है। इसकी एक कथा और है समुद्र मंथन की, जब अगले एपिसोड में बताऊंगा कि राहु और केतु का सर्जन कैसे हुआ है। लेकिन राहु और केतु मानव जीवन के आसपास बहुत, चेतना के आसपास बहुत है। इसका मानव जीवन पर प्रभाव बहुत जबरदस्त पड़ता है। इस विषय पर मैं आगे चर्चा करूंगा, लेकिन अब बात करते हैं आज के राशिफल। राशिफल पे आऊं उससे पहले मेरा निवेदन है, मैंने क्यों राहु केतु को छेड़ा है, क्योंकि 12 अप्रैल 2022 से राहु 18 महीनों के लिए राशि परिवर्तन कर मेष राशि में आ रहा है। राहु जब मेष में आएगा तो केतु तुला राशि में प्रवेश करेगा। दोनों आमने सामने रहते हैं 180 डिग्री पर। 18 महीने तक 12 राशियों पर इसका क्या प्रभाव रहेगा, ये अलग-अलग वीडियो मैं gurumantra with daati maharaj पर बहुत जल्दी आपके सामने डालूंगा। लेकिन क्योंकि राहु और केतु को जानना बहुत जरूरी है, इसलिए इस टॉपिक को छेड़ा। चलिए अब बात करते हैं राशिफल की। और सबसे पहले मेष राशि। मेष राशि वालों के लिए चंद्रमा तीसरे भाव में है और आज चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्र में संचरण करेगा। जिस तरह के घर योगायोग है, समय अनुकूल है, शासन और पराक्रम बढ़ेगा, कानूनी मामलों में विजय की प्राप्ति होगी, आर्थिक विनिवेश सफल होंगे, धन की प्राप्ति अच्छी होगी। आज ननिहाल पक्ष से पूर्ण सहयोग की प्राप्ति और मामा आपके पक्ष में कहीं न कहीं सहयोगी साबित होंगे। आज किसी विशेष सूचना से मन बहुत प्रफुल्लित और प्रसन्नचित्त होएगा। छोटे भाई बहनों का साथ मिलेगा, कम्युनिकेशन के क्षेत्र में सफलता मिलेगी और अपनों के साथ बैठने का अवसर मिलेगा। आप विद्यार्थी हैं, आपके काम करने के तरीके से, आपके अध्ययन से परीक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम प्राप्त होंगे और विद्यार्थियों को शुभ समाचार की प्राप्ति जरूर होगी। क्या करें मेष राशि वालों, कारोबारी यात्रा के लिए अपनों का साथ बहुत जरूरी है।
क्या ना करें, भाई बंधुओं से संबंध ना बिगाड़े। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और मेष राशि वालों, आज ओम क्राम क्रीम क्राम श भौमाय नमः मंगल के बीज मंत्र का जाप करना बहुत शुभ रहेगा। ये मंगल का तंत्रोक्त बीज मंत्र है, इस बात का ध्यान रखिए, लेकिन इसका प्रभाव बहुत अद्भुत रहता है। नमन बात करते हैं वृषभ राशि की। दूसरे भाव में चंद्रमा और दूसरे भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। समय मध्यम है। चित्त की चंचलता के कारण अनावश्यक विवाद उत्पन्न हो सकते हैं। मन को अपने हाथ में रखना या आज के दिन ये बहुत जरूरी है। कामकाज पर ध्यान दें, परिवार आपकी सपोर्ट करे और परिवार के सहयोग से अनावश्यक परेशानी से मुक्ति मिलेगी। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, धन की प्राप्ति होगी। और जिस तरह की घर योगायोग है, आज काम बनेंगे, लेकिन यदि आपने आलस का सहारा ले लिया, मतलब आलस के में डूबे रहे, आलस का परित्याग नहीं किया, तो बनते हुए काम बिगड़ जाएंगे। इस बात का विशेष ध्यान रखना। खर्चा है तो धन की प्राप्ति भी है। शिक्षा के क्षेत्र में प्रयासरत रहने की वजह से विद्यार्थियों को शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने के अच्छे अवसर प्राप्त होंगे। आप खिलाड़ी हैं, आप कलाकार हैं, आप युवा हैं, कैरियर और खेल के मैदान में बहुत कुछ अच्छा करने का अवसर मिलेगा। क्या करें, अपनी जिम्मेदारियों का पूर्णतया पालन करना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, धन और समय का दुरुपयोग ना करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गुलाबी। भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। वृषभ राशि वालों, आज ओम द्राम द्रीम द्राम स शुक्राय नमः इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मिथुन राशि की। लगन भाव में चंद्रमा है, लगन भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहे हैं। ग्रह गोचर शुभ, स्वास्थ्य ठीक रहेगा, चित्त में प्रसन्नता बनी रहेगी, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, आर्थिक उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे और बड़े अवसरों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। और आज विशेष कार्य संपन्न होने से पारिवारिक वातावरण भी ठीक रहेगा। आप विद्यार्थी हैं, आप युवा हैं, कलाकार हैं, कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में अच्छा करने का अवसर मिलेगा। बस महत्वपूर्ण वार्ता और कार्यों में जल्दबाजी आज विद्यार्थी नहीं करेंगे तो अच्छा रहेगा। वैसे स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा आपका। क्या करें, ईमानदारी से अपने कार्य क्षेत्र में जुड़े रहें। क्या ना करें, सैर सपाटे में समय नष्ट ना करें। आज का शुभ अंक छह है, शुभ रंग सफेद है। भाग्य आपके पक्ष में अस्सी परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। मिथुन राशि वालों, ओम ब्राम ब्रीम ब्राम शाह बुधाय नमः बुध के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं कर्क राशि की। बारहवें भाव में चंद्रमा और बारहवें भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना परेशानी का संकेत दे रही है। समय प्रतिकूल है। असामाजिक तत्वों से कुछ व्यवधान और परेशानियों का आपको सामना करना पड़ेगा। चारों ओर पैनी दृष्टि रखना बहुत जरूरी, चाहे कारोबार हो, चाहे नौकरी हो, चाहे परिवार, कहीं पर भी लोगों पर अंधा विश्वास करना आज परेशानी का कारण बन सकता है। सावधानी अपेक्षित है। आज व्यावसायिक स्तर पर कर्मचारियों का सहयोग नहीं होने की वजह से मानसिक तनाव बढ़ेगा और स्वास्थ्य प्रभावित होगा।
जीवन साथी के साथ मनमुटाव की संभावना और दुर्घटना की प्रबल संकेत नजर आ रहे हैं, वाहन सावधानी से चलाएं। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, कुछ व्यवधान और परेशानियों का आज सामना करना पड़ सकता है। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लें, हानि हो सकती। क्या करें? अपनों के साथ मतभेद समाप्त करें। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में दखलंदाजी नहीं करें। शुभ गणों, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में केवल 45% लाभ का संकेत दे रहा है, परेशानी है भैया आज। कर्क राशि वालों, ओम श्राम श्रीम श्रम सत चंद्रमा से नमः। चंद्रमा का बीज मंत्र का जाप आज आप करेंगे तो कष्ट कम आएगा। नमनन बात करते हैं सिंह राशि की। ग्यारहवें भाव में चंद्रमा और ग्यारहवें भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत दे रही कि समय शुभ है, सितारे आपके पक्ष में करवट ले रहे हैं और ग्रहों की शुभ दृष्टि है, तो जो आपने सोचा वो पूरा होगा। पारिवारिक संबंधों में आपसी मनमुटाव दूर होगा। आप बेरोजगार तो रोजगार मिलेगा और नौकरी में तो उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। माता पिता का सहयोग प्रसन्नता प्रदान करेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, खिलाड़ी हैं, तो अपनी क्षमता को बढ़ाने का अवसर प्राप्त होगा। साथ ही सुफल भी प्राप्त मिलेंगे आपको। और अनावश्यक विद्यार्थियों और युवाओं पर कोई कर्जा है, ऋण है या बीमारी है, उससे छुटकारा मिलेगा। क्या करें? परिवार के साथ थोड़ा सा रहना बहुत जरूरी, परिवार की बात को सुनना भी बहुत जरूरी। क्या ना करें, अपना समय व्यर्थ में बर्बाद नहीं करें। शुभ अंक तीन, शुभ रंग गोल्डन, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। सिंह राशि वालों, ओम ह्राम ह्रीम ह्राम स सूर्याय नमः। सूर्य के बीज मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमनन बात करते हैं कन्या राशि, दसम भाव में चंद्रमा और दसम भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना लाभ और सफलता का संकेत दे रही। आप प्रशासनिक अफसर हैं, आप राजनेता हैं, तो आज सफलता मिलेगी, उन्नति के अवसर मिलेंगे, नई जिम्मेदारी प्राप्त हो सकती है आपको। आपका काम करने का तरीका, आपकी सूझबूझ आपको नए कार्यों को आगे बढ़ाने का अवसर देगी। कारोबार के क्षेत्र में सफलता मिलेगी, भाग्य आपका साथ देगा, विजयश्री आपके साथ होगी, पूंजी निवेश का भरपूर लाभ मिलेगा और स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। विद्यार्थियों के लिए, युवाओं के लिए, कलाकारों के लिए आज का दिन इस बात का संकेत है कि यदि आपने परिवार की सलाह पर काम किया तो आपके लिए आज का दिन बड़ा शुभ रहेगा। मित्रों का सहयोग पाने में आप समर्थ होंगे। आपकी मेहनत, आपका परिश्रम, आपका बौद्धिक चिंतन सफलता में चार चांद लगाएगा। क्या करें, अपनों की आवश्यकता पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। क्या ना करें, किसी दूसरे को अपने कार्य में दखल अंदाजी न करने दे। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और कन्या राशि वालों आज ओम ब्राम ब्रीम ब्राम स बुधाय नमः, बुध के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं तुला राशि की। नवम भाव में चंद्रमा, नवम भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर इस बात का संकेत दे रहे हैं कि काम बनेंगे, परेशानी से मुक्ति मिलेगी, अपनों के साथ बैठने का मौका मिलेगा, अध्यात्म रुझान अच्छा रहेगा और संत सानिध्य का अवसर मिलेगा। जिस तरह के घर योगायोग है, नौकरी, कारोबार और परिवार की परिस्थितियां आपके अनुकूल होगी और अनावश्यक परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। कला का क्षेत्र, एजुकेशन का क्षेत्र, धर्म का क्षेत्र आज आपको सफलता अच्छी देगा। सहकर्मियों से मधुर संबंध बना के रखा तो कार्यस्थल पर भी आपका वर्चस्व बढ़ेगा। विद्यार्थियों को यदि पढ़ाई में थोड़ा सा भी आपने ध्यान दिया तो शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम फलों की प्राप्ति होगी। आप युवा हैं, और कलाकार हैं या फिर खिलाड़ी हैं, आपको अपने क्षेत्र में प्रयास सार्थक होते नजर आएंगे। क्या करें? थोड़ा सा जरूरतमंद लोगों की मदद करिए, ईश्वर आपकी मदद करेगा। क्या ना करें? झूठ और धोखे से कोई कार्य ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पक्ष में पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। और आज तुला राशि वालों, ओम द्राम द्रीम द्राम षट शुक्राय नमः, शुक्र के बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं वृश्चिक राशि की। अष्टम भाव में चंद्रमा, अष्टम भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र गणना परेशानी, कठिनाइयां और कष्ट का संकेत दे रही है। समय प्रतिकूल है, व्यर्थ के प्रपंचों से दूर रहना बहुत जरूरी है। समाज, परिवार, घर के बाहर और घर के अंदर आज नैतिकता का दामन नहीं पकड़ा, अनैतिक कार्य से दूर नहीं रहे तो परेशानी भी है, मानहानि भी है और वाद विवाद भी है। इससे बचना बहुत जरूरी, अन्यथा दिन भर परेशानी में बीतेगा। आज नवीन योजना में पूंजी निवेश करना उचित नहीं होगा। जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। अपनों के साथ सामंजस्य बिठाना बहुत जरूरी, तभी आप कष्ट से बाहर आ पाएंगे। विद्यार्थियों और युवाओं के लिए आज का दिन थोड़ा सा परेशानी का संकेत दे रहा है। छल और प्रपंच के शिकार हो सकते हैं, इसलिए सावधानी से काम करिएगा। क्या करें? परिवार के वृद्ध सदस्यों की सलाह पर थोड़ा सा ध्यान देंगे और उनसे मेलजोल बढ़ाएंगे तो अच्छा रहेगा। क्या ना करें? आर्थिक हानि ना होने दें। शुभ अंक एक, शुभ रंग लाल, भाग्य आपके पक्ष में केवल 40% लाभ का संकेत दे रहा है। वृश्चिक राशि वालों सावधानी अपेक्षित है। ओम क्राम क्रीम क्रम श भौमाय नमः, मंगल के इस तंत्रोक्त बीज मंत्र का जाप करना बड़ा शुभ रहेगा। नमन बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि वालों सप्तम भाव में चंद्रमा है और सप्तम भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण करा। ग्रह गोचर अनुकूल है, सितारे लाभ और सफलता का संकेत दे रहे हैं। आज नक्षत्र गणना शुभ फलों को देने में समर्थ है। दाम्पत्य संबंधों में सुधार आएगा। जीवन साथी से आपसी मतभेद दूर होंगे। मित्रों के साथ समय व्यतीत करने का अवसर मिलेगा और है कोई साझेदारी का काम तो लाभ मार्ग प्रशस्त होगा। नौकरी में सफलता, कारोबार में लाभ मिलेगा, अपनों का साथ मिलेगा और समय अच्छा बीतेगा। आप विद्यार्थी और युवा है तो शिक्षा और सरकारी क्षेत्र में मनोनुकूल सफलता के संकेत नजर आ रहे हैं। बस गैर कानूनी और अवांछित कार्यों से आज युवाओं और विद्यार्थियों को दूर रहना है। वैसे कार्य क्षमता में वृद्धि होगी, अर्थ लाभ भी बढ़ेगा। आपका क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें? जो आपके साथी हैं उनकी उपेक्षा आप ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग पर्पल, भाग्य आपके पक्ष में सात परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। धनुराशि वालों ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, बृहस्पति के बीज मंत्र का जाप करना आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। नमन बात करते हैं मकर राशि की। छठे भाव में चंद्रमा और छठे भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। ग्रह गोचर की शुभता से दुविधापूर्ण स्थिति से छुटकारा मिलेगा। कार्य क्षेत्र में अनुकूल आश्वासन प्राप्त होंगे। धन आदि की समस्या का समाधान होगा। स्वजनों का सहयोग मिलेगा। ऋण, रोग और शत्रुओं से पीछा छूटेगा और दिन अच्छा बीतेगा।
आज विद्यार्थियों के लिए शुभ दिन है। नए और पुराने मित्रों से मिलने का सुअवसर मिलेगा। अधिकारी वर्ग से तालमेल अच्छा रहेगा। नौकरी में उन्नति का अवसर और एजुकेशन के क्षेत्र में कुछ नया करने का मौका भी मिलेगा। क्या करें? आवश्यक कार्यों को पूर्ण करने का पहले प्रयास करिए। क्या ना करें? बेवजह कार्यों में फेरबदल ना करें। शुभ अंक नौ, शुभ रंग बैंगनी। भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत दे रहा मकर राशि वालों। ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि की। पंचम भाव में चंद्रमा और पंचम भाव में चंद्रमा राहु और मंगल के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र करना इस बात का संकेत है कि अनजान लोगों से सतर्क रहना आज बहुत जरूरी है। अनजान लोगों के साथ कारोबारी संबंध बनाते समय अपनों को साथ रखने का बहुत जरूरी है। सोच वजह विचार कर कदम नहीं बटाए तो तकलीफ है भाई जरा, हाँ, लेकिन आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, गुजारा धन की प्राप्ति होगी, पारिवारिक जीवन खुशियों से भरा रहेगा और सरकार और समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा। आप विद्यार्थी हैं, युवा हैं, कलाकार हैं, समय अनुकूलता और लाभ का संकेत दे रहा है। क्या करें? थोड़ा सा संतुलन बनाकर चलना बहुत जरूरी है। क्या ना करें? अनावश्यक निराश और कुंठा को अपने ऊपर हावी ना होने दें। आज का शुभ अंक पांच है, शुभ रंग ग्रे है। भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहा है। कुंभ राशि वालों, ओम प्राम प्रीम प्राम श शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि वालों, चतुर्थ भाव में चंद्रमा है। चतुर्थ भाव में चंद्रमा मंगल और राहु के नक्षत्र में संचरण कर रहा है। सितारों की चाल प्रतिकूल है, मान सम्मान की चिंता है, परिवार में उठापटक है, पारिवारिक वातावरण कलहपूर्ण रह सकता है और जिस तरह की घर योगायोग है, आज विवादित चीजों में पूंजी निवेश करना आपके लिए बड़ा नुकसानदायक रहेगा। मन में थोड़ा सा संतोष रखें, अपनों की सुने, कानूनी मसलों में लापरवाही नहीं करें और स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे तभी दिन अच्छा बीतेगा, अन्यथा क्लेश भी है और परेशानी भी है और धन का खर्च भी है। विद्यार्थियों के लिए सफलता के लिए कड़ी मेहनत, कठिन परिश्रम और संघर्ष करना पड़ेगा और सावधानी बहुत जरूरी। व्यर्थ का दोषारोपण हो सकता है भाई आपके ऊपर। क्या करें? भाई बंधुओं से मेल जोल बढ़ाइए, क्योंकि मुसीबत में यही काम आएंगे। क्या ना करें? किसी से ईर्ष्या और कुंठा ना पालें। शुभ अंक सात, शुभ रंग हरा। भाग्य आपके पास में केवल पैंतीस परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं। और मीन राशि वालों, आज ओम ग्राम ग्रीम ग्राम श गुरुवे नमः, बृहस्पति की इस मंत्र बीज मंत्र का जाप करना अति उत्तम और लाभदायक रहेगा। ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल जो ग्रह नक्षत्रों पर आधारित था। पुनः मेरा निवेदन कि मेरा आंकलन है, लादने का मेरा कभी स्वभाव नहीं रहा है। मानो न मानो आपकी मर्जी, सेकंड ओपिनियन अधिकार आपका था, आपका और आप ही का रहेगा। नमो नारायण। बहुत से मित्रों ने gurumantra with daati maharaj के यूट्यूब के चैनल पर बहुत से कमेंट और बहुत ही परेशानियों को लिखे, ये उन्हीं का जवाब है। कुछ, कुछ लोगों ने कहा कि हमारे ग्रह हमको अनुकूल फल प्रदान नहीं करते हैं और daati maharaj हमने जब अपनी जन्म कुंडली दिखाई है, कहा कि बृहस्पति अनुकूल नहीं है, क्या करें?
धर्म की डगर पर चलिए, गरीब का सहयोग करिए, अपनों से बड़, बड़ों को आदर दीजिए, उनके चरण स्पर्श करिए, क्योंकि बृहस्पति विजडम का कारक है, धर्म का कारक है, नीति नियम सिद्धांतों का कारक है। यदि आपकी जन्मकुंडली में बृहस्पति अनुकूल फल प्रदान नहीं कर रहा है तो हर रोज प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत भगवान श्री हरि विष्णु के चरणों में केसर का तिलक लगाना बड़ा शुभ रहेगा और अपने भाल पे भी। तत्पश्चात 900 ग्राम हल्दी और उसमें चावल मिलाकर, दोनों ही मिलाकर 900 ग्राम ही होना चाहिए। प्रातःकाल सूर्योदय से पूर्व अपने संपूर्ण परिवार के ऊपर 9 बार उतार कर पक्षियों को डाल दे, लाभ मिलेगा और घर में सुख शांति आएगी। नुस्खों की बात करते हैं। कई बार हाथों और पैरों में सूजन आ जाती और समझ में नहीं आता क्या करें, तुरंत डॉक्टर को दे। सूजन इन्फेक्शन का कारण होती है, इसलिए लापरवाही मत करिएगा। लेकिन डॉक्टर से दिखाने जाए और समय है तो गर्म पानी में नमक डालिए और उसकी सिकाई करिएगा। नारियल के तेल में कपूर को उबाल लें, थोड़ा गुनगुना होने पर सूजी हुई जगह पर हल्का सा लगाने से सूजन कम हो जाएगी। ये नुस्खे अपना के देखें। नमस्कार मित्रों, ये मेरे अनुभव के आधार पर बातें थी और मैं फिर कहता हूं कि मैं लादता नहीं हूं, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि माने या ना माने। हाँ, मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा प्रार्थी हूँ। न मना रहे। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। 30 सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए। लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों, मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है। मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम। क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है। लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।